हेलो गाइस, जैसे आप सबको पता ही होगा कि neet जो है वो फिर से पोस्टपोन हो गया है और अब जो न्यू डेट है वो थर्टीन सितंबर है। तो आपको ऑलमोस्ट ढाई महीने का टाइम मिल गया है और रिवीजन करने के लिए, अपने रैंक को बूस्ट करने के लिए, अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए या जो आपके वीक पॉइंट्स हैं उन्हें और बेटर करने के लिए। तो रिवीजन स्ट्रैटेजी बहुत इंपॉर्टेंट है because इस टाइम आपको रिवीजन करनी है। आप कितना एफिशिएंटली रिवीजन कर रहे हैं इस पर डिपेंड करता है कि आप कितना अपने मार्क्स को इंक्रीज़ कर पा रहे हैं, कितना अपने रैंक को बूस्ट कर पा रहे हैं। तो रिवीजन स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में आपको यही बताऊंगी। एक तो आपको क्या करना है कि डेली एक टेस्ट देना ही देना है। टेस्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो भी आपको देना है दो से पाँच। दो से पाँच इसलिए क्योंकि neet का एग्ज़ाम दो से पाँच ही होगा और आपको इस टाइम के ऊपर तीन घंटे बैठने की लगातार प्रैक्टिस होनी चाहिए। और आपको टेस्ट देना है नेशनल टेस्ट अभ्यास जो एन टी ए की ऐप है वहाँ से, क्योंकि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा क्योंकि वो खुद एन टी ए की ऐप है। और इसके अलावा आपको पता चलेगा कि आप, आप टाइम प्रेशर के अंदर कितना काम कर पा रहे हैं, आप कितनी गलतियाँ करें, आपको टाइम प्रेशर के अंदर काम करने की हैबिट हो जाएगी। जो आपको एग्ज़ाम में न्यू नहीं लगेगा, आपको लगेगा कि ये तो हम डेली करते हैं, तो वहाँ पे अगर आप कुछ सिली मिस्टेक्स करना, करने वाले होंगे ना तो आप नहीं करेंगे क्योंकि आपको डेली हैबिट है टाइम प्रेशर के अंदर काम करने की। उसके अलावा आप timetable अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग बना लीजिए। दो से पाँच आपको टेस्ट देना है, उसके अलावा आप किसी भी टाइम पर कोई भी सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग, because मैं बना के दूँगी तो उसका इतना बेनिफिट नहीं होगा। आपको biology कैसे पढ़नी है, biology को रिवीजन कैसे करनी है, आपको चैप्टर को रिवाइज़ करना है अपने नोट्स से। आपके पास, अ, अपने पर्सनल नोट्स अपने खुद बनाए होंगे, वहाँ से आपको च-, चैप्टर को रिवाइज़ करना है, फिर उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। क्वेश्चन प्रैक्टिस आप किसी भी एम सी क्यू बुक से कर सकते हैं। इसके अगर आप, अ, एम सी क्यू बुक आपके पास नहीं है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे, आप उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और एक आपको अनअकैडमी की ऐप इंस्टॉल कर लेनी है। अनअकैडमी की ऐप पर आपको फ्री लाइव क्विजेज़ मिलेंगे, जहाँ पे आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मिलेंगे। आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पर लाई कर रहे हैं, दूसरे स्टूडेंट्स के साथ कितना कम्पीट कर पा रहे हैं, आपका लेवल क्या है, कितने क्वेश्चंस आप सही कर रहे हैं, कितने गलत कर रहे हैं। आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस भी मिलेंगे वहाँ पे। हो सकता है आपको नए क्वेश्चंस मिले, कुछ नया सीखने को मिले। ये टोटली फ्री है, आप जस्ट आप, आपको ऐप इंस्टॉल करनी है और फ्री लाइव क्विजेज़ पे जाना है। उसके अलावा आप फिज़िकल chemistry को कैसे प्रिपेयर करेंगे। फिज़िकल chemistry जो है वो, अ, ऑलमोस्ट न्यूमेरिकल है, तो रिवाइज़ करना है पहले आपको फार्मूला को। किसी भी चैप्टर आप ले रहे हो उसके फार्मूलाज रिवाइज़ करो और कुछ इंपॉर्टेंट जो आप थ्योरी के इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं उन्हें रिवाइज़ करो। उसके बाद न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करो। न्यूमेरिकल प्रैक्टिस जितना करोगे फिजिकल chemistry उतनी स्ट्रांग होगी।
न्यूमेरिकल प्रैक्टिस आप किसी भी एमसीक्यू बुक से कर सकते हैं जो neet के लिए हो, कोई भी एमसीक्यू बुक, जैसे एमटीजी है, अरिहंत है, कहीं से भी। ऑर्गेनिक chemistry को आपको कैसे प्रिपेयर करना है? ऑर्गेनिक chemistry में रिएक्शंस का खेल है, ठीक है। आपको पहले तो रिएक्शंस बनानी है, जैसे आपने चार्ट बना लिया नेम्ड रिएक्शंस का जो एनसीईआरटी में दी हुई है, फिर एक और चार्ट बनाया नॉन नेम्ड रिएक्शंस का जो एनसीईआरटी में दी हुई है। इसके अलावा आपको एक और चार्ट बनाना है जो एनसीईआरटी से बाहर की कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है, जैसे कोरी हाउस सिंथेसिस है, यहाँ पे ये एनसीईआरटी में नहीं दी हुई है लेकिन यहाँ से neet में एक दो बार क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो ऐसी रिएक्शंस जो इंपॉर्टेंट है neet पॉइंट ऑफ व्यू से बट एनसीईआरटी में नहीं है, वहाँ उनका चार्ट अलग से बनाना है। फिर आपको उन चार्ट को रिवाइज़ करना है और मिक्स बैग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। मिक्स बैग प्रॉब्लम्स होती हैं कि आपको सभी ऑर्गेनिक के चैप्टर्स को एक साथ सॉल्व करना है। इससे आपको पता चलेगा कि आप कितना लाइक कर रहे हो, आपको सारी ऑर्गेनिक chemistry आ रही है नहीं आ रही है। आप कन्वर्जन्स करनी है, कन्वर्जन्स बहुत इंपॉर्टेंट है। कन्वर्जन से ना ऑर्गेनिक का कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग होते हैं, बेस स्ट्रॉन्ग होता है। आप किसी भी ऑर्गेनिक की बुक से कन्वर्जेंस कर सकते हैं, एनसीईआरटी से कन्वर्जेंस कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ऑर्गेनिक chemistry को कैसे प्रिपेयर करना है, ऑर्गेनिक chemistry में आपको रिवाइज़ करना है अगेन एंड अगेन जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता, क्योंकि ऑर्गेनिक chemistry जो थियोरी है, थियोरी को आप जितना करो उतना कम है। एनसीईआरटी से करो, अपने नोट्स से करो, कहीं से भी करो, बार बार रिवाइज़ करो, एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करो, किसी भी एमसीक्यू बुक से जो neet के लिए हो वहाँ से उसकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। जितना ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक chemistry को रिवाइज़ कर सकते हो उतना अच्छा है। और ये बहुत ही ज़्यादा you know marks देने वाली chemistry है, यहाँ से आपको फ्री फंड के मार्क्स मिल सकते हैं अगर आपको आता है। physics को कैसे प्रिपेयर करना है, physics में सेम फिजिकल chemistry जैसा है, फॉर्मूलाज को रिवाइज़ करना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो थ्योरी में दिए हुए हैं उन्हें रिवाइज़ करना है और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे physics में उतनी physics स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, जितना टाइम है, अभी ढाई महीने का टाइम है, एक दिन में सौ, दो सौ, तीन सौ जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो उतने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, उतना ही बेस क्लियर होगा, उतना ही कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग होगा। तो ये है सभी सब्जेक्ट्स के लिए कि रिवीजन स्ट्रैटेजी, आपको कैसे रिवाइज़ करना है efficiently. Thank you so much. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो अच्छे अपडेट्स के लिए और अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए। इसके अलावा आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, जहाँ पे आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मिल जाएंगे, नोट्स मिल जाएंगे, तो ये भी आपकी प्रिपरेशन के लिए बेनिफिशियल होगा। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।